दूसरी चीज़ अभी एक जो है tariq jameel साहब जो हैं, Molana Tariq Jameel, बहुत न्यूज़ में है और उस दिन मैंने लाइव इसी बात पे की थी कि उनकी एक दो चीज़ें मैं इन पे इतना अटेंशन नहीं करती हूँ अनलेस कि वो चीज़ बहुत बड़ी हो जाए और ट्रेंडिंग में आ जाए, तब जाके मुझे पता चलता है कि अच्छा ये चीज़ भी हो रही है। तो उन्होंने कोई औरतों पे बात की थी, you know, औरतों पे उन्होंने पहली बात तो ये की कि पहली बात तो नहीं, खैर हूरों पे वो बात करते रहते हैं, ओके, उनकी मैंने काफ़ी videos देखी हैं, उन्होंने जन्नत की हूरों पे बहुत videos बनाई हुई हैं, डिटेल्ड videos बनाई हुई हैं, ऐसी videos बनाई हुई हैं कि वो खुद वहां पर होकर आए हैं और हमको बता रहे हैं। ठीक है, चलो भाई मान लिया आपका, वो मान लिया आपका जो भी है सही है, ओके। मगर जब आप जाकर वहां पर अपनी स्पीचेस में एक औरत को सेक्सुअली ऑब्जेक्टिफाई कर रहे हो, वहां बैठ के एक misogynist जिसे कहते हैं ना, misogynist मतलब कि एक बंदा जो सिर्फ औरत को सिर्फ सेक्स के लिए ही देखता है, और यही सबसे बड़ी प्रॉब्लम है हमारे माशरे में कि हमारे माशरे के मर्द जो है सेक्स, औरत को सिर्फ और सिर्फ सेक्स के उससे देखते हैं और किसी हैसियत से देखते नहीं। उनके हिसाब से औरत का काम दुनिया में तो क्या, दुनिया के बाद भी सिर्फ एक ही है, सेक्स प्रोवाइड करना मर्दों को। That is it. इसके आगे नो if buts और व्हाटएवर, आगे कुछ होता ही नहीं। तो भाई आप अब 2020 में है मौलाना जी, आपकी videos जो है सिर्फ Pakistan तक महदूद नहीं है। पहले Pakistan तक महदूद रहती थी ये चीज़ें, अब नहीं है, अब वर्ल्ड वाइड जाती हैं चीज़ें, वर्ल्ड वाइड लोग सुनते हैं इनको, ट्रांसलेशन कर करके सुनते हैं, और जो दूसरे लोग हैं वो सुन के कहते हैं कि who is this guy, he is a misogynist. आजकल की सोसाइटी में औरतों को इस तरीके से जलील करना और औरतों की बॉडी के बारे में इस तरीके से बातें करना कि आपको उनके अंदर तक का गूदा भी दिखेगा कि you will also be able to see the bone marrow, forget boobs and vagina, you are going to see the bone marrow of the woman in heaven. You will be having such X-ray vision. ऐसा एक्सरे विजन आपका होगा कि आपके अंदर तक जाएगा। यानी आ, चलो उसको भी छोड़ दो, चलो इस बात को भी इग्नोर कर दो, ठीक है ना, इस बात को भी इग्नोर कर दो, आगे चलते हैं। फिर वो आके उन्होंने जो दुआ की, मैं तो सुनी नहीं, I couldn't, मैं कैसे सुने कोई बंदा वहां पे बैठ के औरत ऐसी, लाइक कैसे सुने जाए ये चीजें कि जब आप वहां पे दुआ कर रहे हो आप पेंडेमिक की और ब्लेम डाल रहे हो सारा औरतों के ऊपर। हमारे मेकअप करने से, हमारे कपड़े पहनने से, हमारे लंबे नाखून रखने से, हमारी वैक्सिंग करवाने से, हमारे बाल लगवाने से, हमारी हर चीज करने से ये पेंडेमिक स्टार्ट हुआ है, कोरोना स्टार्ट हुआ है। भैया फसाद की जड़ तो हम औरतें हैं, सिर्फ हम औरतों ने जो है ये सिर्फ वबा जो है ना हमारी वजह से आई है पेंडेमिक, वरना तो आनी नहीं थी ना, आनी नहीं थी ना।
चाइना में स्टार्ट हुआ ना ये, चाइना में किस तरह से स्टार्ट हुआ भैया? कोई लॉजिक होती है किसी चीज की, कोई बात होती है किसी चीज की। और दूसरी चीज ये है कि इनको इतने सारे लोग फॉलो करते हैं, इतने सारे लोग फॉलो कर रहे हैं और उनकी तरह भेड़ बकरियों की तरह उनके पीछे पड़े हैं। लाइक कोई लॉजिक होती है कि एक डिजीज स्टार्ट हुआ है उसका ब्लेम आप औरतों पे डाल रहे हो। लाइक चूतिया पे की हद होती है। साइंटिफिकली देख लो, साइंटिस्ट क्या बोल रहे हैं, तो ये अपनी लॉजिक लेकर आए कि औरतों की वजह से सब कुछ हो रहा है। भैया जी औरत नहीं होती ना तो मौलाना जी भी नहीं होते, क्योंकि वो भी एक औरत के अंदर से ही निकल कर आए हैं, ठीक है ना, वरना वो भी नहीं होते। तो औरतों को इतना डिग्रेड करना बंद कर दो। अब मैं आपको एक स्टोरी सुनाती हूँ। जब मैंने देसी कुड़ियां की थी, राइट, दस साल पहले देसी कुड़ियां जो आता था ए आर वाई पे शो, हमको लेके गए थे एक गांव पर। उन गांव वालों ने ए आर वाई के साथ डील की थी कि हाँ ठीक है, आप हमारे गांव में ये शो कर सकते हैं, मगर सारी कास्ट को बैठकर वहां पर मौलाना जी वहां पे तकरीर करेंगे, औरतों को और मर्दों को सबको बैठ के एक दफा सुननी पड़ेंगी ये बातें। और वो बातें मैं तो कान पे यूं करके मैं तो सो गई थी चारपाई पे, क्योंकि वो बातें उनकी कुछ नहीं थी, सिर्फ हम औरतों के मेकअप, तैयार होने पे, कपड़ों पे, बस और कोई टॉपिक ही नहीं था। There was no other topic. वो मौलाना जी सिर्फ इसी, और जब वो मौलाना जी ने फिनिश की अपनी, जब मैं उठी हूँ तो लड़कियों की हालत देखनी थी, लड़कियां इतने गुस्से में थी, दे वर सो पिस्ड कि ये क्या हो क्या रहा था, what was this, हमको यहाँ इंसल्ट करने के लिए बुलाया है, हम लोगों को बुलाया क्यों है, हम लोगों की हर वक्त इंसल्ट क्यों होती रहती है। That is why we want to raise this issue. चलो मौलाना जी का वो भी अब तीसरा स्कैंडल जो भी मैंने सुना परसों कि मौलाना जी ने कहा कि सारे जर्नलिस्ट जो है वो सारे फेक हैं। मौलाना जी ये बात आपने वाकई में सही बोली है, बस ये एक चीज है जिस पे मैं आपसे अग्री करती हूँ। बस चाहे आप कितने भी misogynist हो, चाहे आप कितने भी यानी हूरों से मिले हो, मगर ये बात आपने बड़ी सही कही है भैया, ये बात ठीक कही है। मगर मौलाना जी मेरा आपसे ये क्वेश्चन है कि ये बात आपने पहले क्यों नहीं की, जब यही मीडिया आपको टाइम दे रहा था, आपको फेमस कर रहा था, आपको शोज में बुला रहा था, तो आपने उस वक्त ये बात क्यों नहीं कही कि ये मीडिया फेक है? क्योंकि पता तो आपको पहले भी था कि ये मीडिया फेक है। देखिए फायदा जो है ना, फायदे के जो है ना, हर कोई सोच रहा है, हर किसी ने अपने बिल्स पे करने, मौलाना जी ने भी अपनी दुकान चलानी है, ऐसी बात नहीं है। उन्होंने apologized क्यों किया? क्योंकि उनको अपनी दुकान चलानी है, उनको बना के रखनी है इन लोगों के साथ, उनको अगर रहना है तो बना के रखनी होगी, वरना मौलाना जी का जो है आ, आगे काम नहीं चलेगा, बिल्स नहीं पे होंगे, जो काम हो रहे हैं ना वो नहीं होंगे।
सो, अगर आप लोग जो उनको सपोर्ट करते हो करो। हाँ, उन्होंने ये बात सही कही कि मीडिया इज फेक, मगर जब तक ये मीडिया उनकी मदद कर रहा था तब तक उन्होंने आवाज नहीं उठाई। जहां इस मीडिया ने उनको पकड़ लिया, क्योंकि इनको पता होना चाहिए कि मीडिया किसी का नहीं है, आज आपके साथ है कल आपके अगेंस्ट खड़ा होगा। ये तो मौलाना जी को अच्छी तरीके से पता होनी चाहिए ये बात। सो, लोग जो बाद में आके बोलते हैं ना कि हाँ मीडिया फेक है और ये, मौलाना जी आपकी इतनी बड़ी फॉलोइंग है, ठीक है, आपकी बहुत बड़ी फॉलोइंग है सोशल मीडिया पे, आपकी बड़ी प्रेजेंस है, आप सोशल मीडिया पे आ जाते, आपको क्या ज़रूरत थी कि ऐसे शोज पे आप जाएं और बातें करें जहां पे वो आपके बारे में बातें करें बाद में। Why did you have to do it? Why? क्योंकि पैसा, पैसा, नाम, फेम तो चाहिए तो आपको भी है वही चीज, राइट? जो चीजें ये लोग कर रहे हैं आपके बतौल, जो चीजें मीडिया वाले कर रहे हैं रेटिंग्स के लिए, व्यूज के लिए, वही चीजें आप भी तो कर रहे हो, आप भी तो कर रहे हो ना वही चीजें। अब आपके साथ ये मीडिया नहीं रहा तो अब आप उनको कह रहे हैं। ये चीज से मैं एग्री करती हूँ कि हाँ जी मीडिया फेक है, उसमें आपको जो भी चीजें दिखेंगी ना मीडिया में वो हंड्रेड परसेंट होती नहीं है। और दूसरी चीज कि मीडिया में बहुत बड़ा या एक बड़ी लॉबी सिस्टम चलती है, क्या आपकी एक से नहीं बने, एक से हट जाती है तो वो पूरे सिस्टम पूरे लोगों को बता देगा कि भैया ये बंदा आउटकास्ट हो गया है, अब इसको नहीं ला-, आ, किसी भी चीज में कास्ट नहीं करना या किसी भी प्रोग्राम में इस बंदे या बंदी को नहीं बुलाना है। तो दैट इज द ट्रूथ, इस चीज पे मैं क्या करती हूँ। Uh, Mahleej, please talk about where people are interested in. Ramazan Ali, this is my page the last time I checked. Please don't tell me what I should and I shouldn't talk about. ठीक है ना? This is my mouth. Last time मैंने चेक किया, मेरा म-, मुंह था और मेरा दिमाग था, तो मैं उसी हिसाब से बात करती हूँ। और जो चीज़ है वो है, और मैं अकेले तो नहीं बात कर रही ना, बहुत सारे लोग बात कर रहे हैं। So fuck you with pakistani media. भैया मैं तो खुद pakistani media में नहीं हूँ। Anyhow, um, if you are not Muslim, then you have no right to talk about Ramadan. Or yes, I do have a right to talk about it 'cause I'm a woman. And if you're going to sit there, अगर आप वहां बैठ के चूतियाओं की तरह बोलोगे कि औरत ने ये कर दिया और औरत का आपको ये जिस्म दिखेगा और औरत का आपको गूदा और मैदा और पता नहीं क्या क्या दिखेगा, तो ये मेरी प्रॉब्लम हो जाती है स्वीट हार्ट। ओके, तो फिर मैं उस पर बात करूँ कि मैंने रिलिजन पे तो मैंने बात ही नहीं की अभी तक, मैंने रिलीजन पे बात की नहीं, मैंने आप लोगों पे बात की, मैंने रिलीजन, मैंने इस्लाम का तो नाम ही नहीं लिया, तुम लोग ला रहे हो। मैंने तो tariq jameel के बारे में बात की कि वो वुमेन को इस तरह कर रहे हो, और फिर हमने मीडिया पे बात की। तो please don't put words in my mouth, ठीक है ना। मैं आप चूतिया नहीं बैठी हूँ, मुझे पता है कि मेरे मुंह से क्या निकलना चाहिए और क्या नहीं निकलना चाहिए। दस साल का एक्सपीरियंस है मेरा। तुम लोग तो अभी छोटे छोटे बच्चे हो, तुम लोग तो अभी अभी पैदा हुए babies. Do it. So yes, I wanted to agree with him that yes, the media thing is all bad, मगर ये सारे एक ही थाली के चट्टे बट्टे हैं। I think it was very disappointing. अगर उन्होंने कह दी थी कि हाँ मीडिया गलत है तो उनको अपनी बात पे कायम रहना चाहिए था, apologized नहीं करना चाहिए था, क्योंकि मीडिया इज फेक।
वो जो उनको पीछे से पैसे खिलाता है वो वो बोलते हैं। प्रोपेगेंडा मीडिया हर जगह का करता है, चाहे वो canada हो, यूएस हो, रशिया हो, चाइना हो, हर जगह का मीडिया जो है प्रोपेगेंडा फॉल्स न्यूज़ आपको दिखाता है। That is what it is. मगर जाकर उन्होंने जो apologized कर लिया ना, I think that was really bad, क्योंकि वो उससे लगता है कि उनको उस मीडिया की ज़रूरत है। आप उनके आगे जाके गिर गए। अच्छा ही होता कि नहीं वो अपने सोशल मीडिया को स्ट्रांग करते और यहाँ से उनको बोलते कि मुझे तुम लोगों की ज़रूरत ही नहीं है। मौलाना जी को मीडिया की क्या ज़रूरत है? ऑनेस्टली मुझे आप बताओ कि मौलाना जी को मीडिया की क्या ज़रूरत है? आप तो अपना काम करें ना, आप लोगों को प्रीच करें, आप इंटरनेट यूज़ करें, आप वहाँ से कर सकते हैं। You don't have to go on media, news channel में जाने की नहीं, you know there is no need to. <clears throat> चलो भाई किसी को कॉल पे लेते हैं जिनसे हम पूछते हैं इसके बारे में। के साथ कितनी, यानी that was such a bad thing that happened.
क्या स्टेटमेंट गूगल पे आपने किस स्टेट का बताया था ये केस?
Um, grooming gangs, UK grooming gangs, बस ये तीन चीजें सर्च करना यूट्यूब पे भी और uh, उस पे तुम देख लो। मैं यू नो
जी मैं मैं यूके में रहा हूँ, ईस्ट लंदन में, और ये पैकम में हमारा बिजनेस भी है, सो ऐसा मुझे यूके का इंफॉर्मेशन है, I will check check out that, no problem.
एक मैं एक बात बताऊं, उसमें एक चीज जो है, एक केस था, एक लड़की थी, वो ये फलाफल शॉप गई थी, वो मिडिल ईस्टर्न थे वो लड़के, वो एड्रेस पूछने गई थी अंदर, उसको ऊपर लेके गए, उसका रेप किया और उसकी बॉडी को उन्होंने करके कबाबों में करके बेच दिया था। मैं मेरे रोंगटे खड़े हो जाते हैं चीजें सुन के। This is a true story, मैं बना नहीं रही हूँ, ये जाके खुद सर्च कर लो।
I will search on that. मैं जब तक देखूंगा नहीं तो ऑब्वियसली किसी के स्टेटमेंट पे यकीन नहीं किया जाता।
हम्म हाँ नहीं आप देखो जरूर देखो और फिर मुझे मैसेज करना, ठीक है? ओके चलो, very nice talking to you, thank you so much.
No problem.
Okay take care, खुदा हाफिज।
Thank bye bye.
Okay guys, I have to go, मेरा गला सूख गया है बात कर करके कर करके। अच्छा, जिन जिन को लगता है कि मैं झूठ बोल रही थी, भैया जी मुझे झूठ, मैं तुम लोगों के बाप से डरती हूँ कि मेरे को झूठ बोलने की ज़रूरत है, या मेरे को इंडिया ने हज़ारों थाउजेंड दे देने या इसराइल ने थाउजेंड दे देना, मेरे किसी ने बिल नहीं पे करने। मैं चाहती हूँ कि आप लोग सच खुद जानो, सच खुद जानो, खुद गूगल करो जाकर इस चीज़ को और ख़ुद देख लो कि वहाँ पे क्या हो रहा है। उसके अलावा जर्मनी में, जर्मनी में 2014 था या 15 था, न्यू ईयर्स की ईव पे जो सबसे बड़ा रेप मोलेस्टेशन हुई थी वहाँ पर, वो ज़्यादातर इमिग्रेंट्स थे, वो ज़्यादातर मुसलमान थे, सोमालियंस थे और पता नहीं कहाँ कहाँ से आए हुए थे। तो ये चीज़ें तुम लोग सर्च करो, मैं बना के नहीं बोल रही हूँ। This is how it is. Okay guys, thank you so much for everyone that watched and I hope you guys enjoyed today's show. अगर आप मुझे फेसबुक पे देख रहे हो, INSTAGRAM पे देख रहे हो, ट्विटर पे देख रहे हो, जहाँ भी देख रहे हो, यूट्यूब पे, मेक श्योर कि आप लाइक करें, सब्सक्राइब करें। Okay, take care everyone and I love you all. Next time हम आएंगे और भी बातें करेंगे। भैया आप लोग जो रंडी रंडियाँ बोल रहे हो ना, आप लोगों को भी मैं कॉल पे लूंगी, मगर आप लोगों को जब मैं कॉल पे लेती हूँ ना तो आप लोगों के टट्टे जो हैं वो भाग जाते हैं और आप लोग फिर कॉल पे आते नहीं हो। मैं तो चाहती हूँ आप आके मेरे को मुंह पे गाली दो, मैं देखना चाहती हूँ कि आपके अंदर इतनी हिम्मत है कि मेरे मुंह पे गाली दे सकते हो कि नहीं। तुझ पे 370 दफा, 400 टाइम्स क्यों नहीं? हाँ देखो ना। Anyways bye guys, INSTAGRAM पे भी बंद एंड uh, यहाँ पे भी बंद। Bye bye.